गुड मॉर्निंग स्टूडेंट बेटा my name is Gaurav your maths faculty. चलिए बेटा आज की classes from Vidya Mandir classes Delhi in collaboration with Saraswat international school Vapi. चलिए बेटा आज की क्लास करते हैं। लास्ट क्लास में बात करें तो बेटा हमारा पीएन चल रहा था। चलिए बेटा पीएनसी लास्ट क्लास से कंटिन्यू करते हैं। बेटा लास्ट क्लास की बात करें तो हमारा लास्ट ये वाला क्वेश्चन हो चुका था। इसके सारे पार्ट करा दिए थे हमने कि डिवीजर कितने होंगे, कैसे होंगे और डिवीजर क्या होंगे, ईरो डिवीजर क्या होंगे, ठीक है ना, हमारे परफेक्ट डिवीजर क्या होंगे और बेटा हमारा सम ऑफ डिवीजर क्या होगा। क्या क्लियर हुआ नहीं हुआ? चलिए बेटा आज हम अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है बेटा find sum of all five digit number formed by one three five seven nine, one three five seven nine, ठीक है ना, वन थ्री फाइव सेवन नाइन। मतलब बेटा ये कहना चाह रहा है कि वन थ्री फाइव सेवन नाइन से बनने वाले जितने भी क्वेश्चन नंबर्स होंगे बेटा मुझे उन सभी नंबर्स का सम करना है, मुझे उन सभी नंबर्स का सम करना है, ठीक है। तो बेटा जरा समझना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, समझना इंपॉर्टेंट इस क्वेश्चन को आप समझ, आप समझ पा रहे हो नहीं समझ पा रहे, ठीक है, जरा देखना। <clears throat> बेटा सिंपल सी बात है, अगर मैं मान लो लिखता हूं ट्वेंटी सेवन तो इसका मतलब क्या होता है बेटा, इसका मतलब होता है two into ten plus seven, होता है कि नहीं होता, ठीक है। अच्छा अगर मुझे दो नंबर को ही अरेंज करना है तो और क्या हो सकता है बेटा, और हो सकता है सेवेंटी टू, इसका मतलब बेटा seven into ten plus two, seven into ten plus two, clear हुआ नहीं हुआ? मान लो बेटा मुझे थ्री नंबर को अरेंज करना होता, थ्री नंबर होते वन सिक्स फाइव फोर, अगर मान लो मैं नंबर लेता सिक्स फाइव फोर, ठीक है। <clears throat> तो बेटा तीन के हमारे पास क्या क्या पेयर बन सकते थे, तीन into hundred plus five into ten plus four, और क्या बन सकता था बेटा, सिक्स को मैं वापस इधर रखता, इन दोनों को मैं एक्सचेंज कर देता, सिक्स को मैं इधर इधर ही रखता, आगे वालों को मैं एक्सचेंज कर देता, तो यहाँ पे क्या आता, six into hundred plus four into ten plus five, आता नहीं आता। अच्छा अभी मैंने किया सिक्स को फिक्स किया बेटा, अगर मैं इधर फाइव को फिक्स करता हूं तो मुझे क्या मिलता, सिक्सटी फोर, और ऐसे ही यहाँ पे होता five into hundred plus six into ten plus four, ठीक है। और कैसे मिलता बेटा, अगर मैं वापस फाइव को फिक्स करता तो फिर ये आगे पीछे हो जाते सिक्सटी फोर, और बेटा फिर से यहाँ पे मुझे कुछ चीजें मिल जाती। क्लियर हुआ नहीं हुआ सभी को? मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, क्या इतना सभी को समझ में आया नहीं आया, ठीक है। और ऐसे ही बेटा मैं फोर को फिक्स करने पे बेटा मेरे पास दो नंबर मिलते, कितने नंबर मिलते, दो नंबर मिलते, <clears throat> ठीक है सर। आ, अच्छा अब ये सोचो कि अगर मेरे पास चार नंबर होते तो क्या होता। मान लो मेरे पास सिक्स फोर थ्री टू होता, ठीक है? तो ये बताओ कि मैं कैसे लिखता, मैं इसको नंबर को कैसे लिखता? सबसे पहले आगे चार, छह को फिक्स कर देता। सबसे आगे पहले मैं छह को फिक्स कर देता और आगे के तीनों नंबर को एक्सचेंज करता, इन तीनों नंबर को एक्सचेंज करता। क्लियर? तो सिक्स को पहले लग के मेरे पास कितने नंबर बन सकते हैं? मैं बोलूँगा थ्री फैक्टोरियल। क्या सभी को समझ में आया नहीं आया? मैं बोलूँगा सिक्स को आगे रख के मैं टोटल थ्री फैक्टोरियल नंबर बना सकता हूँ। सर कैसे कैसे? क्योंकि बेटा हम जानते हैं तीन नंबर को अरेंज करने का तरीका मेरा सिक्स फैक्टोरियल हो सकता है। कौन कौन सा हो जाएगा? Three thirty two, six four twenty three, उसके बाद six two six two three forty two, उसके बाद सिक्स थ्री ट्वेंटी फोर, ठीक है, ऐसे ही फिर सिक्स टू फोर्टी थ्री और सिक्स टू थर्टी टू होंगे नहीं होंगे। इसका मतलब बेटा मैं सिक्स को पहले स्थान पे रख के टोटल सिक्स फैक्टोरियल नंबर्स लिख सकता हूँ, ठीक है। अब आप ये सोचो मैं सिक्स को पहले स्थान पे ना रख के अगर मैं सिक्स को सेकंड प्लेस पे रखता, किस पे रखता? सेकंड प्लेस पे रखता, इधर रखता, ठीक है, तो मेरे पास कितने नंबर बनते? देखो फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ठीक है। अब बेटा मैं अगर सिक्स को सेकंड प्लेस पे रखता तो बेटा फिर से मेरे पास कितने नंबर बनते? थ्री फैक्टोरियल। क्या सभी को समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? क्लियर हुआ नहीं हुआ? चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। तो बेटा जब मैंने सिक्स को सेकंड पोजीशन पे रखा बेटा फिर से मेरे पास थ्री फैक्टोरियल बनेंगे। जब बेटा मैं सिक्स को सेकंड प्लेस पे ना रख के थर्ड प्लेस पे रखूँगा बेटा फिर से बेटा मेरे पास थ्री फैक्टोरियल नंबर मिलेंगे। और बेटा मैं इसको थर्ड प्लेस पे ना रख के जब मैं फर्स्ट प्लेस पे रखूँगा फिर से बेटा मेरे पास six factor three factorial number बनेंगे, ठीक है। तो सर इससे आप कहना क्या चाह रहे हो, इससे हम कहना क्या चाह रहे हैं? बेटा एक बात सोचो, देखो मुझे लिखा हुआ है sum of all the number, sum of all the number. जब मैंने तीन नंबर्स को लिया अरेंज किया तो मेरे पास टोटल छह नंबर बने। कितने नंबर बने? छह नंबर। अगर मैं चार को अरेंज करूँगा तो चौबीस बनेंगे और बेटा अगर मैं पाँच को अरेंज करूँगा तो बेटा 120 नंबर बनेंगे। क्लियर? अब मैं बैठ के 120 नंबर को निकालने तो बैठूँगा नहीं, ठीक है, कोई ना कोई कॉन्सेप्ट सोचना पड़ेगा। तो बेटा कॉन्सेप्ट जरा समझना। बेटा देखो जब आपने इस छह नंबर्स को लिखा, क्या नंबर को लिखा? इन छह नंबर को लिखा, तो एंड में आप इनको ऐड करोगे, करोगे नहीं करोगे? तो बेटा ऐड करने पे आपको क्या मिलेगा? देखो बेटा सिक्स जो मेरा था वो फर्स्ट पोजीशन पे कितनी बार आया? दो बार। सर दो बार क्यों आया? क्योंकि जब मैं अगर इसको फर्स्ट पोजीशन पे फिक्स कर दूँगा तो आगे दो को अरेंज करने का तरीका मेरा सिर्फ दो होगा। क्या आपको समझ में आया? उसके बाद सिक्स मेरा सेकंड पोजीशन पे कितनी बार आया? फिर से दो बार। सेकंड पोजीशन पे देखो एक बार तो इधर में आया होगा, इस पर एक बार इसमें आया होगा। फाइव सिक्सटी फाइव और देखो एक तो ये रहा ठीक है, और बेटा एक इसमें आएगा four into hundred plus six into ten plus five और four into hundred plus five into ten plus six. ठीक है, तो देखो कि सिक्स मेरे पास कितनी जगह आया बेटा, सिक्स मेरा सेकंड पोर्शन पे आया दो बार, आया कि नहीं आया? और बेटा लास्ट पोर्शन पे भी कितनी बार आया, दो बार। क्या आपको बात समझ में आई नहीं आई? और ऐसा सिर्फ सिक्स के साथ नहीं हुआ, ऐसा अगर मैं देखो मेरे पास ये नंबर लिखा हुआ है सिक्स फोर्टी सिक्स को मैंने लिख दिया, अगर मैं ध्यान से देखूं तो मैंने सिक्स फोर्टी सिक्स को तीन नंबर के सम के बराबर लिख दिया है, A plus B plus C, लिखा है कि नहीं लिखा? A one plus B one plus C one लिखा है। सिमिलर वे में बेटा मैंने सेवन सेकंड नंबर को ही बेटा फिर से तीन नंबर को लिख लिख दिया है, A A two plus B two plus C two, लिखा है कि नहीं लिखा? तो बेटा अगर मुझे इन छह नंबरों को ऐड करना है, इसका मतलब मुझे इन सारे नंबर्स को भी ऐड करना पड़ेगा, A one plus B one plus C one plus A two plus B two plus C two plus A three plus B three plus C three. क्या क्लियर हुआ नहीं हुआ? ठीक है, अब आप एक बात जरा आप सोचना कि जब आप इनको ऐड करोगे, जब आप इनको ऐड करोगे तो मैं सीधे लिखना चाह रहा हूं कि भैया मेरे पास जो, इधर क्यों लिखना है, हाँ, जब आप इनको ऐड करोगे तो मैं सीधे लिखना चाह रहा हूं सिक्स मेरा सिक्स इंटू हंड्रेड क्या शो कर रहा है बेटा, ये शो कर रहा है फर्स्ट पोजीशन को। किसको शो कर रहा है? फर्स्ट पोजीशन को। ये फर्स्ट पोजीशन पे कितनी बार आया है? दो बार आया है कि नहीं आया? प्लस में फिर मैं क्या लिखूंगा बेटा, सिक्स इंटू टेन, ये कितनी बार आया है? इंटू दो बार। फिर मैं क्या लिखूंगा, सिक्स इंटू वन कितनी बार आया है? फिर से दो बार, दो बार। क्या क्लियर हुआ नहीं हुआ? ये तो मैंने कौन कौन से नंबर कर दिए सिक्स के लिए, किए कि नहीं किए? अब बेटा सेम फिनोमिना फाइव के लिए भी लागू होगा। तो फाइव पहली प्लेस पे कितनी बार आया है? प्लस में, प्लस ही चल रहा है दो बार। फिर से कितनी बार आया है? सेकंड प्लेस पे कितनी बार आया है? फिर से दो बार। और बेटा थर्ड प्लेस पे भी कितनी बार आया है बेटा मेरे पास? दो बार। क्या क्लियर हुआ नहीं हुआ? और बेटा सेम चीज फोर पे भी लागू होगी। क्या मेरी बात समझ में आ रही है सभी को? आ, अच्छा ये तो तीन का हो गया सर, ये तीन का हो गया। अगर सर ये चार का होता तो देखो चार का मैंने बताया था सिक्स मेरा थर्ड प्लेस पे कितनी बार आएगा, फोर्थ प्लेस पे कितनी बार आएगा, चार में छह बार। कितनी बार आएगा? छह बार। तो मतलब मैं इसको सीधे ये लिख सकता हूं कि ये भैया मेरे पास फोर्थ प्लेस में आ रहा है, मतलब six into one zero triple zero कितनी बार आ रहा है? फोर बार आ रहा है नहीं आ रहा? फिर मैं क्या लिखूंगा, सिक्स मेरा थर्ड प्लेस पे कितनी बार आ रहा है?
हाँ जी, कितनी बार आएगा बेटा? फोर टाइम नहीं, सिक्स टाइम आएगा। हाँ सिक्स टाइम, ठीक है बेटा। फिर से मेरे पास सिक्स जो मेरे पास है वो टेंथ प्लेस पे कितनी बार आएगा? सिक्स टाइम। और बेटा फिर से जो फर्स्ट फर्स्ट प्लेस पे कितनी बार आएगा? सिक्स टाइम। और बेटा अगर ये जो सिक्स के संग हुआ सेम ऐड करके अब यहाँ पे फोर के संग भी होगा, तो बेटा सेम चीज मेरे फोर के संग भी होगी। तो बेटा हमने यहाँ पे क्या चीज देखी कि मैं बजाय इतना भिड़ने के, अगर आप ध्यान से देखें तो अगर आप पहले में से छह कॉमन लेते हैं हो जाएगा कॉमन, और क्या लेते हैं बेटा टू फैक्टोरियल भी कॉमन निकलेगा, निकलेगा नहीं निकलेगा, टू फैक्टोरियल बेटा मेरा कॉमन निकलेगा। तो मैं इसको लिख सकता हूं six into two factorial, bracket में क्या मिलेगा hundred plus ten plus one मिलेगा। प्लस में बेटा, प्लस में जरा ध्यान से देखना, फिर से बेटा मेरा इधर से फाइव कॉमन निकलेगा, फाइव इंटू टू फैक्टोरियल निकलेगा common, five into two factorial common निकलेगा। अंदर फिर से मेरा क्या बच जाएगा hundred plus ten plus one, बचेगा नहीं बचेगा। और बेटा जब मैं फोर की बात करूंगा तो फोर इंटू टू फैक्टोरियल फिर से अंदर क्या बचेगा hundred plus ten plus one, बचेगा नहीं बचेगा। क्लियर हुआ नहीं हुआ? अब बेटा ध्यान से देखना कि आप फाइव, अगर मैं hundred plus ten plus one को कॉमन लेता हूं, क्या लेता हूं, कॉमन लेता हूं, तो बेटा मुझे क्या मिल जाएगा, ये कॉमन लेते ही मतलब ये गायब, मुझे क्या मिल जाएगा, अगर मैं कॉमन लेना स्टार्ट कर दूं तो पहले टर्म पे क्या बचेगा बेटा, पहले टर्म पे बचेगा बेटा मेरे पास सिक्स, दूसरे पे क्या बचेगा बेटा फाइव, तीसरे पे क्या बचेगा बेटा मेरे पास फोर, बचेगा नहीं बचेगा। इनटू फैक्टोरियल टू कॉमन आ चुका है, इनटू में बेटा अगर मैं अंदर बात करूं, अंदर बात करूं तो अंदर क्या कॉमन आ चुका है बेटा, अंदर कॉमन आ चुका है हंड्रेड स्क्वायर प्लस टेन की पावर वन प्लस टेन की पावर जीरो। क्या क्लियर हुआ नहीं हुआ? क्या सभी को समझ में आया नहीं आया? ठीक है ना? अच्छा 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 ठीक है ठीक है सर। हम्म, किधर किया, आगे बढ़ते हैं। तो बेटा एक बात और समझ में आया, जब बेटा मेरे पास चार का होगा, क्या होगा, चार का होगा, तो देखो मेरे पास पहले में से कॉमन क्या आएगा, सिक्स फैक्टोरियल सिक्स कॉमन आएगा, एक तो सिक्स कॉमन आएगा, और क्या कॉमन आएगा बेटा, इंटू थ्री फैक्टोरियल कॉमन आएगा, मतलब सिक्स को, ठीक है, प्लस में और क्या होगा बेटा, सेकंड नंबर क्या था बेटा मेरे पास, सेकंड नंबर था यहाँ पे चार, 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 चार डिजिट थे, सिक्स फोर थ्री टू, तो मैं बोलूंगा six four into three factorial plus में three into three factorial plus में टू इंटू थ्री फैक्टोरियल, और इनके बाहर मेरे कॉमन कितना आएगा, हंड्रेड की पावर फोर प्लस हंड्रेड की पावर थ्री प्लस हंड्रेड की पावर टू, सॉरी टेन की पावर टू, और बेटा लास्ट में टेन की पावर वन प्लस टेन की पावर जीरो। क्या ये बात सभी को समझ में आई नहीं आई?
तो बेटा अगर मैं इस थ्री फैक्टोरियल को भी बाहर ले लूँ तो देखो मुझे अंदर क्या मिलेगा? मुझे अंदर मिलेगा six plus four plus three plus two. बाहर मुझे मिल जाएगा थ्री फैक्टोरियल और बेटा अंदर आगे मुझे ये मिल जाएगा, ठीक है? जब क्या था, जब मेरे पास चार डिजिट थे। तो बेटा आप कॉमन सेंस लगाओ, अगर मैं एन डिजिट लेता हूँ, क्या लेता हूँ? एन डिजिट लेता हूँ, क्या लेता हूँ? एन डिजिट लेता हूँ, ठीक है? तो बेटा ये वाला मेरे पास क्या था? अगर आप ध्यान से देखें तो ये हर बार मेरा सम ऑफ़ डिजिट जाएगा। जाएगा नहीं जाएगा? ये हर बार क्या जाएगा बेटा मेरे पास? सम ऑफ़ डिजिट जाएगा। देखो मेरे पास छह चार तीन दो थे तो यहाँ पे छह चार तीन तीन दो आया, ठीक है? ऊपर वाले में क्या आया था बेटा? ऊपर वाले में देखो तो इससे पहला वाला ये रहा। हाँ छह चार, छह पाँच चार आया था, तीन डिजिट का सम था। तो अगर एन डिजिट होंगे तो मैं क्या बोलूँगा? Sum of n digit. Clear? अच्छा ये क्या था बेटा? ये क्या था बेटा? ये एक्चुअल में एक नंबर का अरेंजमेंट था कि अगर मैं एक नंबर को सेट कर दूँ तो बाकी कितने नंबर को मैं अरे मतलब एक नंबर को एक पोजीशन पे कितनी बार रिपीट कर सकता हूँ। तो ये कब होता था कि जब मैं एक नंबर को सेट कर दिया करता था। क्लियर हुआ नहीं हुआ? तो अगर एन नंबर है, एन में से मैंने एक नंबर को सेट कर दिया तो बाकी बचे कितने? एन माइनस वन। उनको सेट करने का तरीका एन माइनस वन फैक्टोरियल। या क्लियर? ठीक है। अच्छा और आगे क्या जाएगा बेटा? आगे जाएगा टेन की पावर। याद आया? अगर तीन डिजिट तो तीन से स्टार्ट, अगर चार डिजिट तो चार से स्टार्ट, अगर पाँच डिजिट तो पाँच से स्टार्ट, तो स्टार्टिंग कहाँ से होगी? टेन की पावर एन प्लस, दो मिनट दो मिनट दो मिनट, एन नहीं बेटा, एन माइनस वन। देखो स्टार्टिंग तीन से हुई थी एक्चुअल में, जब चार थे तो तीन से स्टार्टिंग हुई थी, जब तीन थे तो दो से स्टार्टिंग हुई थी, ठीक है ना? तो मैं क्या लिखूँगा? एन की पावर एन माइनस वन, अगला एन की पावर एन माइनस टू, कब तक चलेगा बेटा? प्लस टिल एन की पावर ज़ीरो तक। क्या क्लियर हुआ नहीं हुआ? ये बेटा मेरा जनरल फॉर्मूला होता है sum of n term, so so sum of digit, sum of all numbers form by n terms. Clear हुआ नहीं हुआ? ये हमारा जनरल फॉर्मूला हो जाता है। मैंने इधर लिखाया है कि नहीं लिखाया? क्वेश्चन किधर गया आपका? होल्ड करिएगा बेटा। हम्म, ये रहा। हाँ, फॉर्मूला हमारे पास ये हो गया। देखो बेटा, sum of all digits, sum of all digits into n minus one factorial into n minus one. Sir ये क्या लिखा हुआ है? ये क्या लिखा हुआ है? One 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 one. Sir ये क्या लिखा हुआ है? ये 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 जरा बेटा इसको भी समझ लो, ये क्या लिखा हुआ है। ये एक्चुअल में ये हम जो इसको हमने ये लिखा है ना, ये इसको हम क्या बोलते हैं बेटा? टेन की power n minus one minus one upon nine लिखेंगे नहीं लिखेंगे?
ठीक है, और बेटा जब मैं इसको माइनस करूँगा, जब मैं इसको माइनस करूँगा तो देखो सिंपल समझा के स्टार्ट करता हूँ। मान लो मेरे पास टेन की पावर थ्री है, टेन की पावर थ्री माइनस में अगर मैं नाइन करता हूँ, क्योंकि सम अगर यहाँ पर तीन से स्टार्टिंग हो रही है, थ्री दो एक चार, तो ये क्या चला गया बेटा, ये मेरा इसका बेटा जो सम होगा वो एक्चुअल में बेटा ये बन रही है जीपी। क्या बन रही है? जीपी। अब समेशन ऑफ जीपी का फॉर्मूला आप लोगों ने नहीं पढ़ा, ठीक है, अगले चैप्टर में आएगा तो मैं आपको बताता हूँ बेटा ये मेरा फॉर्मूला होता है। क्या होता है? सम ऑफ, अगर मैं बोलता हूँ टेन की पावर थ्री प्लस टेन की पावर टू प्लस टेन की पावर वन प्लस टेन की पावर जीरो, तो स्टार्टिंग कहाँ से होगी बेटा? टेन की पावर, <clears throat> ठीक है, तो बेटा ये मेरा फॉर्मूला चलता है, ठीक है। अब बेटा अगर मैं इसको ध्यान से देखूं तो टेन की डिजिट मेरे पास, इसकी डिजिट कितनी जा रही है? चार डिजिट जा रही है। मैं यहाँ लिखता हूँ एक दो तीन, ठीक है। अगर बेटा मैं इसमें माइनस वन करूंगा तो नीचे नाइन कितनी बार आएगा? तीन बार। कितनी बार आएगा? ऑलवेज तीन बार। और नीचे भी क्या है? नाइन। तो बेटा मुझे ऑलवेज क्या मिलेगा? वन वन वन। क्या सभी को समझ में आया नहीं आया? अगर ये मेरा टेन की power four minus one upon nine होता, अपॉन क्या होता? नाइन होता, तो फिर से यहाँ पे नाइन कितनी बार आता बेटा? इस बार बेटा यहाँ पे नाइन आता चार बार, और नीचे क्या होता? नाइन। तो मैं नाइन को कितनी बार लिखता, वन को कितनी बार लिखता बेटा? चार बार। क्लियर हुआ नहीं हुआ? तो सर एन की पावर फोर कब आता है? जब मेरे पास डिजिट एन होती है, डिजिट मेरे पास चार होती हैं, चार नहीं पांच होती हैं, ठीक है। तो बेटा अब आप सोचो ये कितनी टाइम आएगा बेटा? ये एन टाइम आएगा, पांच होंगी, हाँ पांच होती हैं, पांच होती हैं, दो मिनट रुकिएगा। हाँ बेटा ये जो वन जो आएगा बेटा, अगर आप ध्यान से देखें तो ये कितनी बार आएगा, ये इसमें कितनी बार आया, तो मिनट होल्ड करिएगा। हम्म बेटा देखो हमारे पास मैं फॉर्मूला आपको लिखा देता हूँ। पहले ये बात समझ में आई कि जितना भी यहाँ पे टर्म आएगा माइनस वन करने पे मेरे पास ये आएगा, क्लियर हुआ नहीं हुआ? अब एक बार मैं आपको फॉर्मूला लिखा देता हूँ बेटा। मेरे पास फॉर्मूला होता है A comma A R comma A R square, ठीक है, comma A R cube, last में क्या आएगा बेटा, कॉमा ए की पावर are की पावर एन माइनस वन, ठीक है। तो मेरे पास फॉर्मूला होता है ए इंटू are की power n minus one upon में आर माइनस वन, ठीक है। अब बेटा यहाँ पे क्या जा रहा है देखो, टेन की पावर जीरो, टेन की पावर वन, टेन की पावर टू और टेन की पावर थ्री, ठीक है। ये किसके लिए हुआ बेटा? फोर टर्म के लिए हुआ। किसके लिए हुआ? फोर टर्म के लिए हुआ। तो मेरा फॉर्मूला क्या बनेगा? फर्स्ट टर्म क्या है बेटा मेरे पास? वन इंटू बेटा आर क्या था बेटा? कॉमन रेशियो। जब मैं इन दोनों को डिवाइड कर रहा था आपस में, क्या कर रहा था? अगर मैं फर्स्ट को सेकंड से डिवाइड करूं तो आर आएगा, थर्ड को सेकंड से डिवाइड करूं, सॉरी थर्ड फोर्थ को थर्ड सेकंड से डिवाइड करूं तो आर आएगा, ठीक है। मतलब अगर मैं कंसेक्यूटिव टर्म को डिवाइड करता हूं तो बेटा जो मेरा आंसर आता है ना वो बेटा मेरा होता है कॉमन रेशियो। क्लियर? तो बेटा मेरा कॉमन रेशियो यहाँ पे कितना आ रहा है देखो, टेन आ रहा है, टेन। नंबर ऑफ टर्म कितनी है? एक दो तीन चार, चार माइनस वन अपॉन में क्या हो जाएगा बेटा? टेन माइनस वन, ठीक है। किसके लिए? फोर टर्म के लिए।
ठीक है, और अगर ये चार है तो यहाँ पे नाइन कितने बार आने वाले हैं? चार बार। अपॉन में नाइन तो बेटा मेरे पास वन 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 कितने आने वाले हैं बेटा? मेरे पास फोर वन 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 आने वाले हैं। क्या क्लियर हुआ नहीं हुआ? इसका मतलब मेरे पास जो ये आएगा नीचे, बेटा ये कितनी टाइम आएगा? एन टाइम आएगा। Is it clear to all ठीक है बेटा हाँ आप चाहो तो इसको भी लिख सकते हैं और चाहो तो बेटा यहाँ पे आप इसकी जगह टेन की power n minus one upon ten minus one भी कर सकते हैं, आपकी चॉइस है, ठीक है? ये हमारा बेटा स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है, ठीक है? तो चलिए हमारा आंसर क्या तो बेटा हमारा आंसर कितना हो जाएगा? देखो बेटा n minus one factorial n minus one मतलब एन कितना है मेरा? Five five minus one factorial that is twenty four ठीक है? सम ऑफ़ टर्म कितना है बेटा? Sum of term sum of term कितना है बेटा? One plus three plus five plus seven plus nine तो बेटा ये आ गया मेरा ट्वेंटी फाइव तो आंसर कितना आ गया? Twenty four into twenty five into में वन कितनी बार बेटा? वन मेरा आ जाएगा बेटा फोर टाइम ठीक है ना? फोर टाइम नहीं फिर फाइव टाइम क्योंकि फाइव फाइव नंबर है तो फाइव टाइम ठीक है? अच्छा एक बात और बेटा, इसको बेटा करने का एक तरीका और होता है, अगर मैं सेकंड ट्रिक बोलूँ तो क्या बोलूँ कि टोटल जो मेरे नंबर थे, मुझे सभी नंबर का सम निकालना है, जो टोटल जो मेरे पास नंबर थे, मैंने क्या लिखा, उनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख दिया। किसमें लिख दिया बेटा? इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख दिया, एक बार इस तरह से, ठीक है? आधे नंबर को, अगर मैं इनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना रखूँ, लिखना स्टार्ट करूँ तो आधे नंबर को तो पहले लिख दिया आगे से, ठीक है? और बेटा पीछे से आखिरी नंबर को ऐसे लिख दिया, ठीक है? बेटा उसके बाद जब आप एंड करोगे तो बेटा आपका आंसर यही आएगा हर बार ऐड करने पे। क्लियर हुआ नहीं हुआ? बट मैं तो कहूँगा फॉर्मूला ज़्यादा बेटर है, यहाँ पे मिस्टेक होने की संभावना बनती रहती है, ठीक है? अगला क्वेश्चन देखिए बेटा, अगला क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है? Consider in number p1 to the power alpha uh, alpha uh, alpha 1 p2 the power alpha 2 p3 to the power alpha 3 pk to the power alpha n where p1 p2 p3 p dot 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 pk is a distinct prime number then number of divisor then number of बेटा नंबर ऑफ़ डिविजर के बारे में हमने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा था क्लास की क्लास में पढ़ा था। इसके लिए क्या आ जाएगा? K plus one alpha plus one इसके लिए क्या आएगा? अल्फ़ा प्लस टू इसके लिए क्या आएगा? अल्फ़ा प्लस थ्री लास्ट के लिए क्या आएगा? अल्फ़ा के प्लस वन क्यों? नन और ज़ीरो मतलब k plus one alpha plus one क्या है बेटा? पी वन को चुनने के तरीके ज़ीरो और नन में नन और एटलीस्ट वन ठीक है? मतलब मेरे पास P1 के चुनने के तरीके नन और एटलीस्ट वन कितना आ गया? अल्फ़ा प्लस वन याद है ना? सेम P1 मेरा रिपीट हो रहा है रिपीट सेम एलिमेंट अच्छा ये क्या होगा P2 का बेटा? Alpha two plus one clear हुआ नहीं हुआ तो बेटा ये आ गया मेरे नंबर ऑफ़ डिविजर्स अरे लास्ट क्लास में ही आप लोगों की हुआ था ये चीज़ें। ठीक है? अगला देखते हैं बेटा number of proper divisor proper divisor की बात करूँगा तो मैं क्या करूँगा बेटा? लास्ट में माइनस टू करूँगा। अच्छा मैंने इधर माइनस वन कर रखा है तो बेटा इसको माइनस टू कर दीजिएगा। ठीक है ना? अच्छा अगला क्या बेटा? Sum of divisor sum of divisor तो बेटा सम ऑफ़ डिवीजर का जो फॉर्मूला होता है बेटा ये वाला मैंने आपको लिखाया था। क्या देखिए नहीं है? हाँ जी, अगर आपको याद हो तो देखो लास्ट क्लास जब हमारी हुई थी, ये रहा सम ऑफ़ डिवीजर का मैंने आपको इस तरीके से कराया था, ये याद है ना? ज़ीरो टू की पावर ज़ीरो प्लस टू की पावर वन प्लस टू की पावर टू प्लस टू की पावर थ्री प्लस टू की पावर फोर, इधर थ्री की पावर ज़ीरो प्लस थ्री की पावर वन प्लस थ्री की पावर टू प्लस थ्री की पावर थ्री, ठीक है ना? तो बेटा ये हमारा सम ऑफ़ डिवीजर आ गया, ठीक है? आप बेटा इसको एज ए रिज़ल्ट भी बोल सकते हैं, क्वेश्चन भी बोल सकते हो, मैं तो कहूँगा ये एक्चुअल में एक रिज़ल्ट है। इस डिवीजर के जितने भी केसेस होते हैं, नंबर ऑफ़ डिवीजर पूछे जाते हैं, प्रॉपर डिवीजर पूछे जाते हैं और सम ऑफ़ डिवीजर पूछे जाते हैं, तीनों का फॉर्मूला बेटा आपके सामने एक साथ हो गया, ठीक है ना? अब इवन और का देखना होगा तो आप टू को देख के चेक कर लीजिएगा, ठीक है? चलिए बेटा अगला क्वेश्चन देखिए बेटा, sum of all number greater than one zero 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 form from the five digit number zero two four six eight if number of digit is not repeated, number of digit is not. बेटा अगर आपको याद हो तो हमने एक क्वेश्चन आपसे किया था, सेम इस तरह क्वेश्चन हमने पूछा था, number of numbers, number of different number which is greater than this and, याद है कि इससे बड़ा नंबर मुझे नंबर निकाल लेते, ठीक है? इस बार बेटा मुझे उनका सम निकालना है, क्या निकालना है? सम निकालना है। तो मैं सम कैसे निकालूँगा बेटा? बड़ा लॉलीपॉप तरीका है, अगर आपको याद हो तो उस क्वेश्चन में हमने क्या किया था, पाँच डिजिट से बनने वाले सभी नंबर्स को निकाला था, ठीक है? और उसके बाद ज़ीरो से स्टार्टिंग होने वाले नंबर्स को उसमें से हमने माइनस कर दिया था, तो हमारे क्या क्या नंबर निकल गए थे, वो सभी नंबर निकल गए थे जो इससे बड़े हैं। क्या सभी को याद आया नहीं आया? तो बेटा इस बार भी हम सेम कॉन्सेप्ट वही यूज़ करेंगे, बट इस बार सम की बात करेंगे, ठीक है? तो सबसे पहले बेटा मैं इन पाँच डिजिट से बनने वाले सभी नंबर्स का सम लिखूँगा। फॉर्मूला क्या होता है, n minus one factorial, that is five minus one factorial, bracket में सम ऑफ़ डिजिट तो zero plus two plus four plus six plus eight, into में क्या हो जाएगा बेटा, one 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 one, five time one, ठीक है? ये क्या हो गया, ऑल डिजिट, ठीक है ना? इसमें से बेटा वो डिजिट माइनस कर दूँगा जिनकी स्टार्टिंग मेरी जीरो से हुई थी, ठीक है? मतलब अगर मैंने फ़र्स्ट डिजिट को प्लेस फिक्स कर दिया तो मेरे पास अब डिजिट कितनी बची बेटा, मात्र चार। तो चार को, चार का, चार डिजिट से बनने वाले नंबर्स का सम कितना हो जाएगा बेटा, पहली बात तो फोर माइनस वन, ठीक है? उसके बाद summation of numbers that is two zero नहीं आएगा, two plus four plus five plus six, और आगे क्या हो जाएगा बेटा, फोर फोर डिजिट है तो one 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 one, four time one. क्या क्लियर हुआ नहीं हुआ? जब आप इसे सिंप्लीफाई करोगे आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है? चलिए बेटा आगे बढ़ते, अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है बेटा, <clears throat> number of number greater than ten one hundred.
One thousand from the digit this taken four at a time. अगर आपको चार को एक साथ लेके इनमें से चार डिजिट का नंबर बनाना है जो इससे बड़ा है, जो इससे बड़ा है। बेटा देखो, हमारे पास बेटा इसमें दो केसेस बनेंगे। पहला केस होगा जब मैं जीरो को एक्सक्लूड करूँगा, मतलब जीरो को नहीं लूँगा। दूसरा केस होगा बेटा जब मैं जीरो को लूँगा। सर ऐसा क्यों करेंगे? क्योंकि बेटा अगर मान लो मैं जीरो को लेके उसको अरेंज करना स्टार्ट करता हूँ, तो बेटा अगर वो फर्स्ट प्लेस पे आ जाता है तो बेटा जो मेरा नंबर होगा वो चार डिजिट का नहीं बनेगा, वो तीन डिजिट का ही रह जाएगा, ठीक है ना, तो पंगा हो जाएगा। दूसरी बात बेटा इसमें जो पंगा, एक तो जीरो का पंगा है, ठीक है, दूसरा बेटा इसमें दो डिजिट मेरी रिपीट भी हो रही है, तो बेटा रिपीटेशन वाला कॉन्सेप्ट भी आ गया, अलाइक और डिफरेंट वाला, अलाइक और डिफरेंट वाला, ठीक है। तो बेटा पहला केस होगा एक्सक्लूड, मतलब मेरा जीरो इंक्लूड नहीं है। दूसरा बेटा जीरो इंक्लूड, ठीक है। तो बेटा जब मैं एक्सक्लूड की बात करूँगा तो मेरे पास नंबर कितने होंगे बेटा, मेरे पास one one two three four होगा नहीं होगा, ठीक है। अब बेटा पहला काम, अगर मैं चारों डिफरेंट चूज करता हूं तो, अगर मैं चारों डिफरेंट चूज करता हूं तो बेटा मैंने आपसे कहा था चारों की जब डिफरेंट की बात होगी तो जो जोड़ीदार बना के बैठे हैं ना, वो क्या बोलेंगे कि सर डिफरेंट में तो हम काउंट ही नहीं होंगे, ठीक है, बट हमको तो डिफरेंट में जाना है। तो बेटा वो चारों जोड़ी, जो भी जोड़ीदार होंगे बेटा वो अपने पूरे ग्रुप में से एक आदमी को बाहर भेजेंगे, भाई तू चला जा। क्लियर हुआ नहीं हुआ? आपको बात होगा, ये वाला क्वेश्चन मैंने समझाया था, ठीक है। तो ये जो दोनों है वो किस तरह वर्क करेंगे बेटा, वो सिर्फ एक आदमी को एक आदमी की तरह वर्क करेंगे। क्या क्लियर हुआ नहीं हुआ? तो बेटा मेरे पास टोटल कितने पेयर बन गए, एक दो तीन चार, तो कितने डिजिट आई बेटा, चार डिजिट, ठीक है ना। और चार डिजिट को चुन, चार डिजिट में से चार को चुनने का तरीका फोर सी फोर, और बेटा उनका arrangement four factorial. Is it clear? Clear हुआ नहीं हुआ? चलिए दूसरा केस क्या होगा बेटा, देखो मैंने कहा था चारों डिफरेंट, ठीक है। दूसरा केस होगा alike and different. Sir alike कैसे, अलाइक कैसे? अरे बेटा दो सेम भी तो है ना, तो पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है कि जो चार नंबर चुन रहा हूं उसमें से अगर दो सेम हो गए तो क्या केस बनेगा, तो two alike and two different, ठीक है। तो बेटा पहली बात तो यहाँ पे अलाइक के कितने प्लेयर है बेटा, हमारे पास अलाइक का सिर्फ एक ही प्लेयर है, जो दो दो एक दो तरह के सेम है, ऐसे कितने प्लेयर है बेटा, सिर्फ एक ही प्लेयर है, ठीक है। अगर मान लो, मान लो यहाँ पे दो पेयर होते, मेरे पास नंबर होता कुछ ऐसा one one comma one comma one comma two comma two, ठीक है। तो एक एक के कितने पेयर होते बेटा, दो पेयर होते, होते नहीं होते, ठीक है। और मुझे दो अलाइक चाहिए, कितने चाहिए बेटा, दो अलाइक चाहिए, तो बेटा उनमें से मुझे कोई एक प्लेयर चुनना होता, बट यहाँ पे क्या है बेटा, एक ही प्लेयर है, तो वन सी वन का मतलब जो मेरा अलाइक का पेयर है उस पेयर का चुनाव, तो एक पेयर है, एक कोई चुन लिया। क्लियर हुआ नहीं हुआ? अच्छा <clears throat> अब कितने बच्चे बेटा, अब मेरे पास बचे तीन। अब बेटा चार में से दो तो ऑलरेडी चुने जा चुके हैं, अब कितने बचे बेटा, तीन में से दो का चुनाव, क्योंकि चार टोटल चुनने थे, चार में से दो को मैं ऑलरेडी चुन चुका हूं, तो मेरे पास बचे तीन और पोजीशन बची दो, तो थ्री से टू। क्या क्लियर हुआ नहीं हुआ? तो ये क्या आ गया बेटा, ये आ गया चुनाव।
सिलेक्शन, ठीक है। और अरेंज करने का तरीका बेटा, चार ऑब्जेक्ट थे तो फैक्टोरियल फोर, चार में से दो सेम थे तो अपॉन में टू फैक्टोरियल। क्या क्लियर हुआ नहीं हुआ? <clears throat> ठीक है। हम्म, अब आगे बढ़ते हैं, अगला केस लेते हैं बेटा फोर इंक्लूड। अगर मैं जीरो को इंक्लूड करता हूं तो, तो बेटा ध्यान रखना, जीरो को इंक्लूड करते हैं पंगा क्या होगा, आपको टोटल केस में से जीरो को माइनस करना पड़ेगा। <clears throat> आपको टोटल केस में से जीरो को माइनस करना पड़ेगा, ठीक है भाई। मैंने जीरो को इंक्लूड कर दिया तो मेरे पास पहला केस चारों डिफरेंट, पहला केस चारों <coughs> चारों डिफरेंट, ठीक है। तो पहली बात तो जो जोड़ा जोड़ा बन रहा है, इस जोड़े को, जोड़े में से कोई एक चुनूंगा तो वन सी वन, ठीक है। अब मेरे पास टोटल कितने एलिमेंट बचे बेटा, देखो एक तो जीरो, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, एक दो तीन चार पांच, हम्म, एक दो तीन चार पांच। हाँ तो बेटा सुधार लीजिएगा इसको, नहीं नहीं नहीं, हाँ हाँ उल्टा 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 उल्टा, हाँ जी जरा समझिए। वन सी वन बेटा क्यों बोल रहा है, क्योंकि जीरो को मैंने इंक्लूड कर दिया, ध्यान रखिएगा मैं उल्टा बोल रहा हूँ क्योंकि अगर वो वाला किस, देखो अभी जो मैंने समझाया था ना बेटा आपको, तो उससे केसेस लेने की जरूरत नहीं है, बिना केस भी बढ़ सकता है, बट उससे क्या क्वेश्चन की कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाएगी, ठीक है। हाँ अगर जीरो इंक्लूड कर रहे हैं मतलब आपको याद हो तो मैंने आपसे कहा था कि if at least if R is already selected, याद है total N R N vacancies थी और एन में से आपने आर को ऑलरेडी सिलेक्ट कर लिया तो जगह कितनी बची, एन माइनस आर, याद है कि नहीं है? क्लियर हुआ नहीं हुआ? अब अगर मैं इधर की बात देखूं तो मैं बोल रहा हूं एन इज ऑलरेडी इंक्लूडेड, मतलब आप एक पोर्शन को तो ऑलरेडी फिल कर चुके हो, ठीक है, किससे, जीरो से, तो वन सी वन किसका हो गया, जीरो को हो गया, ठीक है ना। हाँ <clears throat> उसके बाद कितने बचे बेटा, उसके बाद बचे चार, कौन कौन से, एक तो ये वाला, दो, वन टू थ्री फोर, तो चुनने कितने हैं, तीन, तो फोर सी थ्री। क्लियर हुआ नहीं हुआ? अब आगे क्या होगा बेटा, अरेंजमेंट को बेटा मैं खेल खेलूंगा। फैक्टोरियल फोर कौन सा केस होगा बेटा, जब मैंने जीरो को इंक्लूड किया, ठीक है। और फैक्टोरियल थ्री कौन सा होगा बेटा, जब मेरा फैक्टोरियल फोर का मतलब जीरो को लेते हुए बनने वाले सभी केस, अगर मैं फैक्टोरियल फोर करूंगा तो जीरो को लेके बनने वाले सभी केस। माइनस में फैक्टोरियल थ्री को किया बेटा, फैक्टोरियल थ्री का मतलब जब मेरा जीरो फर्स्ट प्लेस पे था, अगर बेटा मेरा जीरो फर्स्ट प्लेस पे आ गया तो एक्चुअल में क्या मैं जीरो को अरेंज कर सकता हूं क्या? वो तो काउंट नंबर ही काउंट नहीं होगा, वो तो मेरा नंबर ही काउंट नहीं होगा। अगर जीरो फर्स्ट प्लेस पे आता है तो एक्चुअल में कितने डिजिट का नंबर रह जाएगा, सिर्फ तीन डिजिट का। क्या रह जाएगा बेटा, सिर्फ तीन डिजिट का। तो मैं क्या करूंगा, टोटल में से तीन डिजिट के नंबर माइनस कर दूंगा, तो बेटा मेरा ये वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। <clears throat> अगला हो गया टू अलाइक टू डिफरेंट, तो वन सी वन तो जीरो के लिए, वन सी वन अलाइक के लिए। अब बचे कितने बचे बेटा मेरे पास दो वैकेंसी, और आदमी कितने बचे, चार। कौन कौन से, टू थ्री फोर, हम्म, चार बचे, चार, चार नहीं बचे बेटा, थ्री बचे। <clears throat> हाँ जी चलिए इधर बेटा मुझे क्या मिल जाएगा, इधर बेटा इसको इंप्रूव कर लीजिएगा। टोटल मेरे पास जीरो इंक्लूड हो चुका है, तो पहला जीरो के लिए, दूसरा वन के लिए, तो बेटा मेरे पास जगह कितनी बची, वन को मैं यूज कर चुका हूं, जीरो को मैं यूज कर चुका हूं, बेटा मेरे पास बचे तीन नंबर, तो यहाँ पे आएगा थ्री, और पोजीशन बची दो, तो बेटा यहाँ पे आएगा थ्री सी टू, इंप्रूव कर लीजिएगा, क्या आएगा थ्री सी टू, ठीक है। अंदर क्या होगा बेटा, अंदर होगा एक बार four factorial minus four factorial upon two factorial. Sir ये क्यों, हाँ four factorial upon two factorial जब सभी सारे नंबर के लिए। सर टू फैक्टोरियल क्यों आया बेटा, टू फैक्टोरियल इसलिए आया क्योंकि बेटा दो अलाइक थे, ठीक है। माइनस में आ जाएगा बेटा three factorial upon two factorial. Sir three factorial upon two factorial क्यों आएगा बेटा, क्योंकि बेटा ये three factorial upon two factorial वो वाला केस होगा जब मेरा जीरो की स्टार्टिंग होगी। क्लियर हुआ नहीं हुआ? अच्छा एक बात और ध्यान रखना, आपका इधर इंप्रूव कर लीजिएगा, ये थ्री सी वन आएगा एक्चुअल में, क्योंकि टोटल चार डिजिट है, एक डिजिट आपकी जीरो ने ले ली, दो आपके पेयर ने ले लिए, कितनी बची, तीन डिजिट फिल हो गई, बची एक, तो बेटा फाइव सी टू की जगह थ्री सी वन आएगा, इसको इंप्रूव कर लीजिएगा। क्लियर हुआ नहीं हुआ? इधर क्या आ जाएगा, four factorial upon two factorial सभी नंबर के लिए, माइनस में three factorial upon two factorial उन नंबर के लिए जिनकी स्टार्टिंग जीरो से हुई है। क्लियर? ये बेटा हमारा आंसर हो गया। चलिए बेटा <clears throat> अगला क्वेश्चन हमें दे रखा है बेटा, if, if, uh, 21 whites, 19 black balls are arranged in a row where balls are alike, <clears throat> find number of arrangement, find number of arrangement. आगे लिखा हुआ है if black balls are separate, if black balls are separate. बेटा देखिए अगर आप ध्यान से देखो तो एक तरह से ये कौन सा क्वेश्चन जा रहा है, गैप पैटर्न लगाना पड़ेगा, क्योंकि मुझे none if black balls are separated बोला गया है, इसका मतलब मैं ये बोल सकता हूं none two black ball are together, ठीक है। तो अगर बात ब्लैक की हो रही है तो पहले व्हाइट को अरेंज करो, यार तरीका याद आया नहीं आया? अगर <clears throat> बात पहले नन उसकी ब्लैक की हो रही है तो पहले व्हाइट को अरेंज करो। व्हाइट को अरेंज करने का तरीका कितना होगा बेटा, टोटल बॉल कितनी, 21, तो 21 फैक्टोरियल, ठीक है ना। अपॉन में क्या हो जाएगा बेटा, अपॉन में 21 क्यों हो जाएगा बेटा, सबके सब आइडेंटिकल है, सबके सब अलाइक है, लिखा हुआ है नहीं लिखा हुआ। तो बेटा ये हो गया मेरा अरेंजमेंट ऑफ व्हाइट बॉल, ठीक है। आगे बेटा अब जब मैंने व्हाइट बॉल को अरेंज कर दिया तो मेरे पास 21 जगहों में कितने गैप प्रकट हुए बेटा, 22। कितने प्रकट हुए बेटा, 22। अब बेटा इन 22 जगहों में मुझे कितनी बॉल रखो, कितनी बॉल्स को रखना है बेटा, 19 बॉल को रखना है। कितनी बॉल को रखना है, 19 बॉल को रखना है।
तो मैं क्या बोलूँगा? Twenty two C nineteen clear हुआ नहीं हुआ? और बेटा इन बॉल्स को अरेंज करने का तरीका 19 फैक्टोरियल और सबके सब आइडेंटिकल तो अपॉन 19 फैक्टोरियल तो बेटा ये भी कितना हो गया? वन हो गया, ठीक है? अब बेटा इसको बच्चा लिखता नहीं है। इसको भी नहीं लिखता, इसको भी नहीं लिखता, सिर्फ़ इसको लिखता है ट्वेंटी सी थ्री को। तो जब आंसर देखता है तो कंफ्यूज हो जाता है, ठीक है? ध्यान रखना ये वन और वन कहाँ से आया वो भी लिखना ज़रूरी है तो कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है? अगला क्वेश्चन क्या बोला है? Total number of arrangement of the letter x की power cube y square z square written at full length is देखो बेटा आ, बात करते हैं इफ़ क्वेश्चन इज़ हाँ। बेटा देखो टोटल नंबर ऑफ़ अरेंजमेंट की बात चल रही है टोटल नंबर ऑफ़ अरेंजमेंट की बात चल रही है। तो बेटा टोटल नंबर मेरे पास कितना है देखो मेरे पास चार प्लस तीन सात सात प्लस दो नौ ठीक है ना? तो मैं क्या बोलता नाइन फैक्टोरियल अपॉन में थ्री फैक्टोरियल टू फैक्टोरियल और फोर फैक्टोरियल ठीक है? तो बेटा मेरे पास आंसर आता है two one two six zero. ये क्या हुआ बेटा? ये हुआ कि अगर मैंने इन सभी को लेके अरेंज कर दिया है तो। अगर मैंने इन सभी को लेके अरेंज कर दिया है तो बेटा मेरे पास ये आंसर होता। ठीक है ना? सेकंड इसमें बोल रखा है कि अगर आपको सिलेक्शन भी करना होता, अगर आपको सिलेक्शन भी करना होता तो मेरा क्वेश्चन क्या होता? If question from the selection अगर ये सिलेक्शन में से क्वेश्चन होता कि भैया मैं मुझे सिलेक्ट करना है, सभी को अरेंज नहीं करना चुन चुन के कोई भी पेयर बना सकते हैं। मान लो से आपको बना हुआ है यहाँ पे एक्स क्यूब वाई स्क्वायर और जेड जेड स्क्वायर जेड की पावर फोर बना हुआ है, ठीक है? तो मेरा मुझसे बनता कि भाई सिलेक्ट करके बनाओ, ठीक है? तो मैं क्या बोलता बेटा, देखो अलाइक है, ठीक है? और अगर आपको याद हो सिलेक्शन तरीका कितना कहता था, इसके लिए थ्री प्लस वन इसके लिए टू प्लस वन इसके लिए फोर प्लस वन और एटलीस्ट वन लूँगा तो माइनस वन हो जाएगा, ठीक है? अगर मैं इनको अलाइक मानता तो ठीक है? और बेटा मैं अगर इनको डिफरेंट मानता तो टू का टू की पावर थ्री इंटू टू का power two square into two की पावर फोर माइनस में वन। क्या क्लियर हुआ नहीं हुआ सभी के बेटा देखिए, एक बात ध्यान रखिएगा, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है this is not the question of selection अगर आप इसको ध्यान से देखें। बेटा पहली बात तो सिलेक्शन का क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि मैं वही बोल रहा हूँ अरेंजमेंट की बात चल रही है, देखो। अरेंजमेंट की बात चल रही है, मैं इनको अरेंजमेंट कैसे करूँगा? ठीक है ना? हाँ तो सिलेक्शन की बात नहीं हो रही अरेंजमेंट की बात होगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। दो मिनट और रुको बेटा। बेटा क्वेश्चन में इंप्रूवमेंट कर लीजिए, ये बिल्कुल सही लिखा हुआ है if number of if this question is not from the selection selection का क्वेश्चन नहीं है। सो बेटा ये सिलेक्शन नहीं है, यहाँ पे अरेंजमेंट आएगा। So number of arrangement number of arrangement इसको मैंने दो पार्टों में लिख दिया, आप ए पार्ट में बी पार्ट में ही बोल सकते हैं। ठीक है? हाँ अगर वो टोटल नंबर ऑफ़ अरेंजमेंट बोल रहा है तो अरेंजमेंट का क्वेश्चन है। तो मैं ये भी लिखा है कि this question is not from selection selection का नहीं है अरेंजमेंट का है तो इस तरह करोगे, ठीक है ना? हाँ अब यहाँ पे मैंने ये अलग से इसको आप अलग से भी ले सकते हैं कि बजाय ये सेलेक्शन यहाँ पे अरेंजमेंट के, अगर मैं यहाँ पे सिलेक्शन लिखता, क्या लिखता? सिलेक्शन लिखता तो बेटा उस केस में बेटा ये क्वेश्चन मेरा इस तरह से होता, ठीक है? अगर वो अलाइक बोलता तो मैं इस तरह लिखता, अगर वो डिफरेंट बोलता तो बेटा मैं इस तरह से लिखता। Is it clear to all तो बेटा सुधार नहीं, ये सिलेक्शन की जगह यहाँ पे लिखा हुआ है अरेंजमेंट क्या लिखा हुआ है बेटा? अरेंजमेंट चलिए बेटा, आज की क्लास हम यहीं पे खत्म करते हैं। Okay bye to.